So hey guys welcome back to my channel Vertex. और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैं share vpn एप्लीकेशन को ओपन कर लिया हूँ। Share vpn app को ओपन करने के बाद ऊपर में आप लोगों को लोकेशन की ऑप्शन मिल जाएगी, इस पर आप क्लिक करते हो यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे सर्वर्स मिल जाएंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, जब भी आपको फास्टेस्ट सर्वर चाहिए होगा तो आपको ऊपर में ही मिल जाएगी फास्टेस्ट सर्वर। इस पर क्लिक करके आप लोग ऑटोमेटिक से कनेक्ट कर सकते हो दूसरे सर्वर से, जिसमें आप लोगों को फास्ट स्पीड प्रोवाइड की जाएगी। जैसा कि आप लोग देखोगे यहाँ पर आप लोगों को सारे सर्वर जो देखने को मिली वह फ्री सर्वर है और ये अलग अलग कंट्री के सर्वर हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देखोगे इन सर्वर पर टाइम डिले लिखा हुआ है, तो जिसमें आप लोगों को टाइम डिले बहुत ही ज़्यादा मिले वही सर्वर सबसे बेस्ट है और उस सर्वर में आप लोगों को सबसे ज़्यादा स्पीड प्रोवाइड की जाएगी। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कनाडा के जो जूरिच की टाइम डिले है वह है three hundred fifty eight M S. इसमें हम लोगों को अच्छा खासा मिल जाएगा। वैसे इसकी स्पीड वहीं पर नीचे आप देखोगे तो यूनाइटेड स्टेट की डलास स्टेट की जो सर्वर है उसमें हम लोगों को टाइम डिले मिले वो मिले वन थाउजेंड एम एस की। इसमें हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा स्पीड मिल जाएगी अगर मैं इससे अपना Vpn को कनेक्ट करता हूँ तो। तो पहले इस पर मेरे को क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद ऑलवेज अलाउ पे क्लिक कर देना है। ऑलवेज अलाउ पे क्लिक करने के बाद अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही कनेक्टिंग हो जाएगा थोड़ा बहुत इस ऐप में एड्स वगैरह आते रहते हैं, तो इसे मैं क्लोज करता हूँ। क्लोज करने के बाद अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कनेक्शन की रिपोर्ट आ चुकी है, जहाँ पे अपलोड स्पीड और डाटा डाउनलोड स्पीड से हो रही है, जो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। बैक आते हैं। बैक आने के बाद फिर से आप लोग यहाँ पर देख सकते हो थोड़ी बहुत एड्स वगैरह आ ही जाती हैं। तो अब आप लोग यहाँ पर नीचे देखोगे तो दो ऑप्शन आती है, एक बूस्ट का ऑप्शन है, दूसरा जो है वो रिपेयर का ऑप्शन है। अगर आपको और भी बहुत ज़्यादा बूस्ट करना है स्पीड को तो चाहो तो आप लोग कर भी सकते हो। जैसा कि मैंने अपने Vpn को यूएस डलास स्टेट की सर्वर से अपने Vpn को कनेक्ट किया है, इसमें मेरे को स्पीड जो मिली है बहुत ही स्लो मिली है। अगर मैं चाहता हूँ इसकी स्पीड को इंक्रीज करना तो सबसे पहले मेरे को बूस्ट पर क्लिक करना होगा। बूस्ट पे क्लिक करने के बाद अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो बूस्टिंग मोड में है। बूस्टिंग मोड में जाने के बाद ही अब आप लोग यहाँ पर देखोगे तो थोड़ी बहुत एड्स वगैरह तो आ ही रहेंगी, क्योंकि ये एप्लीकेशन फ्री एप्लीकेशन नहीं है। अब मेरे को जो स्पीड मिलेगी बहुत ज़्यादा फास्ट मिलेगी। ऐसे ही करके आप लोग अपने Vpn की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। अगर रिपेयर करना चाहते हो तो रिपेयर भी कर सकते हो। रिपेयर का काम बेसिकली होता कि ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जब भी आप दूसरे सर्वर से अपने Vpn को कनेक्ट करते हो, कनेक्ट होने के बाद स्पीड आप लोगों को बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं की जा रही है और आपका जो Vpn है वो यूज नहीं हो रहा है, तो आपको रिपेयर पे क्लिक करना होगा, जिससे रीस्टार्ट कनेक्ट हो जाएगा। जैसे वह रिकनेक्टेड होगा उसके बाद ही आपका जो Vpn है वो अच्छे से काम करने लगेगा। तो इसे आप लोग यूज करके देख लीजिएगा। और अगर मैं लेफ्ट साइड में जो कॉर्नर पे आप लोगों को थ्री लाइन मिल रही है इसमें मैं क्लिक करके दिखाऊं तो यहाँ पे हम लोगों को ज़्यादा कुछ भी नहीं मिला। तो क्लोज करता हूँ। क्लोज करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कनेक्टेड का जो ऑप्शन है इस पर मेरे को क्लिक करना होगा डिसकनेक्ट करने के लिए।
जैसा कि आप लोग देख सकते हो यूनाइटेड स्टेट की दलास सिटी की मैंने सर्वर से अपने Vpn को कनेक्ट किया। अगर मैं चाहूँ इस स्टेट की सर्वर से डिस्कनेक्ट करना अपने Vpn को, तो ये जो देखने को मिली है सर्कल वाली आइकन, इस पर मेरे को क्लिक करना होगा, डिस्कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद मेरा जो Vpn है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। ऐसे करके आप लोग यूज कर सकते हो। जिसके बाद रिपोर्ट्स हो जाएगी, जहाँ पे आप लोगों को डाटा अपलोड स्पीड और डाटा डाउनलोड स्पीड से हो जाती है, जो आप लोग चेक कर सकते हो। तो गाइज I hope आप सभी लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। तो गाइज मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।